हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Zeba Khan और वेलकम है आपका मेरे चैनल Working Woman's Kitchen में। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ bun kabab की रेसिपी। तो थोड़ा सा डिफरेंट लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। Bun kabab की रेसिपी में हम लोग galouti kabab तैयार करते हैं। तो इसको हम लोगों को तैयार करने के लिए सबसे पहले कीमे को मैरिनेट करना रहेगा। तो यहाँ पर मैंने साढ़े सात सौ ग्राम कीमा लिया है। उसको वॉश करने के बाद उसका पानी स्ट्रेन कर लिया था और अब हम लोग इसको मैरिनेट करने के लिए इसमें डालेंगे कच्चे पपीते का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़े चम्मच कच्चे पपीते का पेस्ट डाला है। अब इसमें डाल देंगे दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। दो छोटी चम्मच मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ, लेकिन पूरे फुल करके, और साथ ही में एक चम्मच यहाँ पे नमक ऐड कर देंगे। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच के करीब, और इन सारी चीज़ों को मिला देना है। और मिलाने के बाद इस कबाब को हमें मैरिनेट करके कम से कम सात से आठ घंटे के लिए रख देना है। तो आप इसको मैरिनेट करने के बाद फ्रिज में उठा के रख दीजिए ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। और उसके बाद फिर हम लोग इसके आगे की प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए मैंने मसाले जो भी इसमें ऐड किए थे उन सभी चीज़ों को मिला दिया है। अब इसमें ऐड करेंगे फ़ैट। तो फ़ैट को अलग से ऐड करना है, मतलब यानी कि चर्बी। और ये मैंने 75 ग्राम फ़ैट लेके इसको पीस लिया है। पीसने के बाद बिल्कुल बारीक करके इसको हमें मिलाना रहेगा कीमे में। चिकना कीमा नहीं लेंगे, ये फ़ैट को अलग से ऐड करेंगे। तो हमें पहले रूखा कीमा लेने के बाद ये पिछहत्तर ग्राम फ़ैट को मैंने फ्रीज़र में रख दिया था। जब ये अच्छे से टाइट हो गया उसके बाद मैंने ग्राइंडिंग जार में डाल के बिल्कुल बारीक पीस लिया है इसको। तो इस तरह से इसमें ऐड करना है। और फिर उसके बाद हम लोग फ़ैट को भी मिलाने के बाद रख देंगे। अब इसको हम लोग एक छोटे बर्तन में करके रख देंगे फ्रिज में आठ घंटे के लिए। अब इसके बाद हम लोग कबाब का मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमें कुछ ड्राई Ingredients लेने हैं, जिसमें यहाँ पे देखिए ये मैंने खड़े मसाले सारे लिए हैं। और इसमें मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच खड़ा धनिया, एक छोटा चम्मच सौंफ ली है, छोटा सा जायफल का टुकड़ा लिया है, दो जावित्री के फूल लिए हैं, एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, दो बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, पच्चीस से तीस काली मिर्च, एक चम्मच ज़ीरा, बीस से पच्चीस लौंग, बीस से पच्चीस आपको लेना है कबाब चीनी और एक छोटा चम्मच सिया ज़ीरा। तो ये देखिए कबाब चीनी इस तरह की होती है कुछ, इसे आप देख लीजिए। इसको ऐड करना ज़रूरी है क्योंकि इसी से इसका जो galouti kebab बनाएंगे इसका एक अलग सा टेस्ट आता है, तो इसे आप ज़रूर ऐड करें। अब इन सारी चीज़ों को हमें ड्राई रोस्ट करना है ताकि ये आसानी से पिस सके। बहुत ज़्यादा देर ड्राई रोस्ट नहीं करना है, बस आप इसको एक मिनट के लिए तवे में डालने के बाद हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लें ताकि ये आसानी से ग्राइंडिंग जार में डाल के पिस जाए। चलाते जाएं आप इसको ताकि ये जले नहीं। और अब ये देखिए ये जो मसाले हैं ये ड्राई रोस्ट हो चुके हैं। एक मिनट के लिए मैंने इन्हें कर लिया है। अब इसको खाली करके इसी तवे में मैंने एक छोटा चम्मच पोस्ते का दाना डाल दिया है। ये कबाब में ऐड करना ऑप्शनल नहीं है, इसलिए आप इसे ज़रूर ऐड करें क्योंकि ये एक अलग सा टेस्ट देता है कबाब को। और इसको हमें अलग से ही रोस्ट करना रहेगा क्योंकि ये बहुत ही बारीक होता है और ये जल जाता है, इसलिए 30 सेकंड के लिए इसे भी रोस्ट करने के बाद मैंने इसी तवे में डाल दिया है। ये नारियल के टुकड़े हैं, आप एक बड़ा नारियल का पीस लेके उसको इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लीजिए और एक मुट्ठी ये छोटे-छोटे पीस डालने के बाद इनको भी हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेना है। और ये देखिए ये हल्का सा गोल्डन कलर इनमें आ गया है। अब इसको भी निकाल के पीस लेना है सारी चीज़ों को। अब इसके बाद इसी तवे में आप एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल के भून लीजिए और गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिएगा क्योंकि तो तवा ऑलरेडी इतना गर्म है कि आपको गैस की फ्लेम को ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। और इसी गर्म तवे में ये आसानी से भुन जाएगा। बस आप 30 सेकंड के लिए इसको भुनिए, उसके बाद इसको भी निकाल लीजिए। अब यहाँ पर ये जो मैंने कीमा लिया था इसको मैरिनेट किए हुए 8 घंटा हो चुका है। इसको मैंने फिर से निकालने के बाद थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर में ले आई थी। आप रूम टेम्परेचर में जब आप इसको ले आए उसके बाद ही इसमें मसाले ऐड करने हैं जो कि मैंने आपको बताए हैं। तो सभी मसालों को मैंने पीस के रखा हुआ है, ये देखिए मसालों को मैंने पीस लिया है। अब ये जो सूखे मसाले ड्राई रोस्ट किए थे इनको हम लोग पीसने के बाद इसी कबाब में मिलाना है। अब ये जो नारियल ली थी इसको हमें बस अलग पीसना है क्योंकि इसमें ऑयल होता है और उसकी वजह से बाकी मसाले पिस नहीं पाते। तो ये देखिए ये मैंने अलग से नारियल पीस के इसमें ऐड कर दिया है। ये लाल मिर्च डाल दे रही हूँ भुनी हुई जो थी। और अब इसमें ऐड कर देना है एक छोटी कटोरी दही। दही को अच्छे से फेंट के ऐड करना है। अगर आपको नमक कम लगे तो थोड़ा सा नमक और ऐड कर सकती हैं क्योंकि मुझे कम लग रहा था इसलिए मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच के करीब नमक और ऐड कर दिया है। अब इन सारे मसालों को आपको हाथों से मिलाना है ताकि ये पूरी तरह से इसमें मिल जाए और सभी तरफ इन मसालों का टेस्ट आ जाए। तो इसको हमें बहुत अच्छे से मिलाते हुए इसे सेट करेंगे हम लोग। थोड़ा सा इसको जैसे आटा गूंधा जाता है इसी तरह से नीट भी कर लीजिए आप। और उसके बाद जब ये बिल्कुल चिकना तैयार हो जाए तब इसको हम लोग इस तरह से किनारे किनारे सेट करते हुए बीच में थोड़ा सा स्पेस कर देंगे और यहाँ पर एक छोटी कटोरी रख के इसमें हम लोग स्मोकी फ्लेवर देंगे। तो इसके लिए मैंने चारकोल को पहले से गर्म कर लिया है। चारकोल को अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें डाल दीजिए आप देसी घी और फिर इसे ऊपर से ढक दीजिए ताकि स्मोक बाहर नहीं निकले और कम से कम दो घंटे के लिए आप इसे छोड़ दीजिए। दो घंटे बाद हम लोग इसको तैयार करेंगे तो दो घंटा हो चुका है। और ये देखिए इसमें से जो ये चारकोल था वो मैंने हटा लिया है और अब हम लोग इस कबाब को आगे की प्रोसेस से स्टार्ट करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग लेंगे यहाँ पर प्याज। प्याज मैंने यहाँ पे 250 ग्राम प्याज ली है, इसको मैंने मोटा मोटा काट लिया है। अब हम लोग इसे बारीक चॉप करके डालेंगे, इसलिए मैंने इसको थोड़े से पीसेस को चॉपर में डाल दिया है। और डालने के बाद अब हम लोग इसे कर लेंगे चॉप। आपको बिल्कुल बारीक चॉप करना है, मोटा मोटा चॉप नहीं करना है। मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह से इसे चॉप करना है। तो ये देखिए प्याज बिल्कुल चॉप होके तैयार हो गई है। तो बाकी बचे हुए भी जो पीसेस हैं इसी तरह से हम उनको भी बारीक चॉप कर लेंगे। और ये सभी पीसेस चॉप होकर रेडी हो गए हैं। अब हमें लेना है एक कढ़ाई। तो यहाँ पे मैंने आयरन की एक कढ़ाई ली है, इसमें मैं डाल दूँगी 200 ग्राम मस्टर्ड ऑयल। ऑयल को हमें अच्छे से गर्म करना है। ऑयल जब गर्म हो जाए तो इसमें थोड़ा सा वनस्पति घी जो आता है वो ऐड कर देना है, करीब 50 ग्राम के करीब। और फिर इसको भी मेल्ट हो जाने देना है। जब ये मेल्ट हो जाए तो जो प्याज चॉप करके रखी है उसको डाल देना है। अब इस प्याज को हल्का सा गोल्डन होने तक ही हमें ऑयल में फ्राई करना रहेगा। तो आप इसको चलाते जाइए और इसको हमें हाई फ्लेम पे फटाफट से गोल्डन कर लेना है। मैं अब इसको गोल्डन जैसे ही होना शुरू हो जाएगी तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए प्याज का कलर चेंज होना शुरू हो गया है और आपको दिख रहा होगा ये हल्का हल्का गोल्डन कलर इसमें आना शुरू हो गया है। थोड़ा सा हम लोग इसको और पका लेंगे ताकि इसमें पूरी तरह से गोल्डन कलर आ जाए। तो ये देखिए अभी इसमें अच्छे से कलर आ चुका है, आप देख रहे होंगे प्याज पूरी तरह से गोल्डन हो गई है, एक बहुत ही प्यारा सा कलर आया है। अब इसमें हम लोग डाल देंगे जो कबाब को हम लोगों ने मैरिनेट करके रखा था उसे ट्रांसफ़र कर देना है।
तो ये कबाब मैं इसमें डाल दे रही हूँ। पूरे जितना भी कबाब मैरिनेट करके रखा हुआ था वो पूरा का पूरा मैंने इस कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर दिया है और इसे अब हमें प्याज के साथ पकाना रहेगा जब तक कि ये पूरी तरह से टेंडर नहीं हो जाता। तो अब इसको हमें प्याज के साथ मिला देना है और मिलाने के बाद इसको चलाते रहना है बीच बीच में ताकि ये कबाब नीचे से लगे भी नहीं और ये पक जाएं। अगर आप इसे ढक के पकाना चाहती हैं तो आप इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर ही पकाएं, वरना तो ये नीचे से लगने लगेगा आप अगर इसको बीच बीच में चलाएंगी नहीं। ये कबाब जैसे ही गर्म होने लगते हैं अपना पानी रिलीज़ करना शुरू कर देते हैं, इसलिए इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये जो पानी इनसे निकलेगा उसी को ही हमें भूनते जाना है लो फ्लेम पर और ये अपने आप धीरे धीरे टेंडर होते चले जाएंगे। बस आप इसे बीच बीच में चलाते ज़रूर रहिए ताकि ये नीचे से लगे नहीं। थोड़ी थोड़ी देर में मैं इसे चलाती रहूँगी। अब मैं इसको देखिए आपको दिखा रही हूँ, मैंने 20 मिनट के लिए ढक्कन ढक के इसको पका लिया था और बीच बीच में मैं एक दो बार इसको चला दी थी ताकि ये नीचे से लगे नहीं और कबाब अब पूरी तरह से टेंडर हो चुका है। इसलिए अब आप ढक्कन को हटाने के बाद इसको भून लीजिए। इसका टेक्सचर आपको दिख रहा होगा कि कितना बारीक हो चुका है ये। अब मैं इसको हाई फ्लेम पे भून लेती हूँ ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे और ये ऑयल सेपरेट करना शुरू कर दे। तो ये देखिए आपको दिख रहा होगा कबाब ने हल्का हल्का सा ऑयल सेपरेट करना भी शुरू कर दिया है और मैं इसको दिखा रही हूँ कि देखिए ये कितने अच्छे से टेंडर हो गया है। फोक से मैंने इसको प्रेस करके देखा तो ये बिल्कुल अलग अलग हो रहा है। अब जब ये इस तरह से इस पोजीशन में आ जाए, जब ऑयल इससे सेपरेट हो जाए तो आपको ले लेना है आधा कटोरी भुना हुआ चना और इसका पाउडर बना लेना है। तो ये बिना छिलके वाला लेना है आपको और आसानी से ये पाउडर में बन जाता है। फिर उसके बाद इसमें मैंने यहाँ पे दो छोटे चम्मच बेसन लिया है। बेसन को भी हल्का सा ड्राई रोस्ट करने के बाद इसमें ऐड करना है। तो आपको दोनों चीज़ें मिलानी है, भुना चना जो आता है बिना छिलके वाला उसको भी आपको पाउडर बना के मिलाना है और भुना हुआ बेसन भी ऐड करना है। अगर नहीं है दोनों में से कोई एक चीज़ तो आप इन दोनों की क्वांटिटी को मिला के जितनी क्वांटिटी है उसको आप एक अकेले को भी कर सकती हैं, पर अगर आपके पास दोनों चीज़ें हों तो बहुत अच्छी बात है। और ये देखिए मैंने कबाब में इनको मिला दिया है। जब ऑयल पूरी तरह से सेपरेट हो उसके बाद ही आपको इन दोनों चीज़ों को मिलाना है, पहले से आप ना मिलाएं। और अब इसको मिलाने के बाद भी मैं 10 से 15 मिनट के लिए कबाब को थोड़ा सा और भून ले रही हूँ ताकि ये जो चना और बेसन हम लोगों ने मिलाया है इनका पाउडर ये भी पक जाए इन कबाब के साथ।
और पंद्रह मिनट के बाद देखिए ये कबाब पूरे रेडी हो गए हैं और इसमें एक अच्छी सी बाइंडिंग आ गई है बेसन को मिलाने की वजह से। और अब हम लोग इसको ऊपर से गार्निश कर देंगे थोड़ी सी धनिया और हरी कटी हुई मिर्च के साथ। इससे बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है और टेस्ट भी। और इसको अब हम लोग मिला देंगे और ये कबाब पूरी तरह से तैयार हो चुके हैं। इसको मिलाने के बाद हम लोग इसको सर्व करेंगे। तो galouti kebab अगर आप मेरी स्टाइल से अगर ट्राई करना चाहते हैं तो आप मेरे हर स्टेप को फॉलो करते हुए बनाइए और ये मार्केट से भी टेस्टी कबाब आपके घर में बन के तैयार होंगे। तो, तो अब हरी मिर्च और धनिया दोनों चीज़ें मिल चुकी हैं। अब इसको हम लोग गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद इसको ढक के 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि हरी धनिया की खुशबू इसमें पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए। और फिर उसके बाद हम लोग इसको करेंगे सर्व। तो मैं इसको फटाफट से ढक देती हूँ और गैस की फ्लेम को मैं कर देती हूँ बंद। तो अब मैं रेडीमेड बन के साथ इसको करती हूँ सर्व। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। Thank you for watching this video.